समस्कार दोस्तों महाकाल न्यूज में आप सभी का एक बार फीर से स्वागत है दोस्तों आखिरकार काजल रघमानी को लगभग छो महीना बाद खेसारी लालियादो का याद आ ही गया जी हाँ आखिर कैसे याद की है काजल रगवानी खेसारी लल यादो जी को आज इस वीडियो में बताएंगे वीडियो को पूरा देखिएगा लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा अपिल है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं हैं तो चैनल को सस्क्राइब परकर बेल आइकन को दबा देजेगा साथ ही खेसारी लल और काजल रगवानी का फैन है तो वीडियो को लाइक कर देजेगा सेयर कर देजेगा चलिए सुरू करते हैं बीन देरी के अब सभी दोस्तों को बता दूँ सभी का उमीद तूट गया था कि काजल रगवानी सायद भविस्ये में कभी भी खेसारी लल यादो के साथ में काम नहीं करेगी और नहीं खेसारी लल यादो को कभी देखना पसंद करेगी लेकिन आज काजल रगवानी ने एक बार फीर से साबित कर दी कि भविस्ये में हो सकता है खेसारी लल यादो के साथ में काजल रगवानी न गाना बज रहा था इससे लगता है कि खेसारी जी का गाना आज भी काजल रगमानी पसंद करती है और हो सकता है आगे भी भविश्य में काजल रगमानी साइद खेसारी जी के साथ में फिल्में और गाने भी जरूर करेगी इसे देखकर यही लगता है फिलाल इसके बारे में आप सबका क्या राय है कोमेंट करके ज़रूर बताइए मिलते अगले वीडियो में धन्यवाद